अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel Painless TV. मैं हूं शगुफ्ता यास्मीन यानी कि SY, और आज भी एक वेब सीरीज़ का रिव्यू लेकर मैं आई हूँ, बल्कि यूँ कह लीजिए कि वेब सीरीज़ का एक trailer आया है उसका रिव्यू लेकर आई हूँ। पाकिस्तानी वेब सीरीज़ है, urduflix पे इसको onair किया जाएगा और इसमें जो हीरोइन है वो है saba qamar। समझ तो गए होंगे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Naina Ki Sharafat के हवाले से। ये वेब सीरीज़ का नाम है, इसमें saba qamar है, इसके अलावा इसमें Ahmed Hassan आपको इनके साथ नज़र आएंगे। इसके साथ जो है saleem miraj का काम भी आपको नज़र आएगा और इसको डायरेक्ट किया है saqib khan ने और इसको प्रोड्यूस किया है farhan gauhar ने। अच्छा, जो trailer आया मेरे सामने, जब मैंने trailer देखा तो इसमें पूरी स्टोरी तो रिवील नहीं हो रही, क्योंकि वजह यह है कि एक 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 चीज़ तो है कि क्वेश्चन मार्क है कि ये लड़की कौन है, ये उसके अंदर रिवील नहीं हुआ कि ये लड़की कौन है। और जितने लोगों ने भी इसका trailer देखा उन्होंने saba qamar का जो एक रोल है उसके कपड़ों के हिसाब से जज किया कि जी इन उन्होंने जो कपड़े पहने हुए हैं वो तो कोई आ, कहना चाहिए क्लब गर्ल के हैं, क्योंकि ज़रा शाइनी सा एक रेड कलर का मटेरियल पहना हुआ है उन्होंने और और फिर साथ साथ ये कि स्लीवलेस है। अच्छा, यहाँ पर हो सकता है कि वो एक क्लब गर्ल का कैरेक्टर जो है वो परफॉर्म कर रही हैं, या आप समझ लीजिए कि उसमें कुछ डायलॉग्स भी हैं जो कि गुस्से में लड़के ने, हीरो ने उसको कहे होते हैं। हो सकता है कि वही बात हो और हो सकता है कि वो घर छोड़ के भागी हो, मतलब बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। जो Ahmed Hassan है उनको ये दिखाया जा रहा है कि वो मतलब एक उदास शख्सियत दिखाई है। देखने से तो ऐसा लग रहा है कि शायद ज़िंदगी से बेज़ार हैं, तो अचानक से ये एनर्जी से भरपूर लड़की इनकी लाइफ में आती, दरवाज़ा खोलते हैं तो सामने खड़ी होती है और वो उसको अपने घर में जगह दे देते हैं। अच्छा, इसमें भी ये है कि जब वो गुस्से में कहता है तो वहाँ पे हमें पता चलता है अच्छा तो वो अचानक से आई इनके घर में रहने लगी, कैसे रहने लगी, उसने क्या उनको रीज़न दिया था रहने का, ये तमाम चीज़ें तो जब वेब सीरीज़ आएगी उस वक्त हमें पता चलेगी। अच्छा, इसके साथ साथ जो एक चीज़ हमें नज़र आई, कुछ लोगों ने saba qamar को जो है वो उनके क्रिटिसाइज़ भी किया, बहुत बुरा भला भी बोला है कि जी ये क्या वाहियात कैरेक्टर कर रही हैं और किस तरह का ये कैरेक्टर है। अच्छा, कैरेक्टर अभी समझ में नहीं आया है, क्योंकि वजह ये है कि जिस तरह मैंने आपको कहा कि क्या कैरेक्टर है, कौन है वो लड़की, ये नहीं पता, क्योंकि trailer में वो चीज़ वाज़ेह नहीं हुई है। अच्छा, उसके बाद देखने से ऐसा लगता है कि ये जो बेज़ार सा इंसान एक है, इसके अंदर saba qamar की वजह से एक जान आ जाएगी। फिर मोहल्ले वालों को भी दिखाया है कि वो एतराज़ कर रहे हैं कि ये क्या चल रहा है इस मोहल्ले में। और कुछ सीन्स हैं जिसको लोगों ने कहा है कि बड़े बोल्ड सीन्स हैं कि हमारे कल्चर में ऐसा कहाँ होता है। तो भाई हमारे कल्चर में तो बहुत कुछ नहीं होता, वो हम ड्रामों में भी देख रहे होते हैं और वो हम मूवीज़ में भी देख रहे होते हैं। कभी ऐसा नहीं होता कि हवाएं चलें और गाने शुरू हो जाएं, लेकिन चलते हैं ना, हम देखते भी हैं। और जिस तरह की ड्रेसिंग हमारे अपने पाकिस्तानी कल्चर की है वो तो हमें मूवीज़ में भी नज़र नहीं आती है।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको क्रिएट किया जाता है, सिर्फ क्रिएट किया जाता है अट्रैक्शन के लिए। अब ये मर्ज़ी है आपकी कि आप उस चीज़ को देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं। बहरहाल हो सकता है कि कैरेक्टर की डिमांड ऐसी हो जिसकी वजह से वो इस तरह से आ, जो अपना एक कैरेक्टर जो है परफॉर्म कर रही हैं। कुछ लोगों का कहना ये है कि जब वी मेट मूवी थी उसको कॉपी करके इन्होंने ये उर्दू वेब सीरीज़ बना दी है। अच्छा, मेरे मेरे दिमाग में ये आया जब मैंने trailer देखा, और हो सकता है लोगों को भी ये trailer वहाँ से थोड़ा सा क्लिक किया हो जब वो आ, एक आ, कमरे के हवाले से बात कर रही है विंडो पे खड़े होके saleem miraj से, वहाँ पर जो जुमले थे और लड़के का भागना था, तो वो ज़रा सा रिलेट करा था कि अच्छा कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये वही वाली स्टोरी है, लड़की बैग लेके निकल गई है। फिर इसमें जो है आपको कॉमेडी भी मिलेगी, उसके साथ साथ आपको thrill भी थोड़ा बहुत मिलेगा। saba qamar जो है वो बड़ी लड़ाका सी हैं और बड़ी तेज़ सी हैं, इसमें जो कैरेक्टर वो अदा कर रही हैं ज़रा जल्दी जल्दी बोल भी रही हैं इसमें, और फिर उसके साथ जो मुंह में आता है वो कह देती हैं, जिसमें बैड लैंग्वेज यूज़ की है। तो अब ये तो सबको ही इंतज़ार है कि जब ये वेब सीरीज़ आएगी तो पता चलेगा कि जी इनफैक्ट है क्या इसके अंदर। saba qamar के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि काफ़ी अरसे से saba qamar का कोई drama जो है वो मेरी नज़र से नहीं गुजरा है, लेकिन हाँ अब काफ़ी अरसे बाद जो है वो इस वेब सीरीज़ में हमें नज़र आएंगी और भी प्रोजेक्ट्स कर रही होंगी। ऑन एयर होने में हर चीज़ को थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ जो आ, आ, मुझे समझ में आती है कि saba qamar एक बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, इंटरनेशनल लेवल पे काम कर चुकी हैं और आप सबको जो है जो कि उन्होंने इरफान खान के साथ की थी, उस मूवी को लोगों ने बहुत सराहा था, saba qamar के काम को भी बहुत सराहा था।
हिंदी मीडियम तो याद होगी।
अब मुझे उम्मीद है कि ये जो वेब सीरीज़ आ रही है Naina Ki Sharafat, ये भी शायद बहुत अच्छी सीरीज़ हो और अभी हम सिर्फ trailer से ये जज नहीं कर पाएंगे कि ये सीरीज़ कैसी होगी। चलिए जी, मुझे भी इंतज़ार है, देखते हैं कि ये सीरीज़ कैसी होती है और जब ये सीरीज़ onair होगी तो ज़रूर मैं अपने रिव्यूज़ जो हैं फिर आपके साथ शेयर करूँगी। शगुफ्ता यास्मीन यानी कि SY को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे, खुदा हाफ़िज़।